So hello everyone, what's up, this is me Garvit और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं termius platform के बारे में। आपने पिछले दो वीडियो से देख रहे होंगे कि आप और रिएक्ट जेएस को किस तरीके से हम EC2 पे डिप्लॉय करें, यहाँ पे node js की एपीआई को किस तरीके से डिप्लॉय करें, PHP के कोड को भी या फिर स्टैटिक साइट को भी हमने यहाँ पे डिप्लॉय किया था। और बार बार हम EC2 को putty से कनेक्ट करके पूरी हमारी जो फाइल है उसको गिट पे अपलोड कर रहे थे और यहाँ पे गिट क्लोन हम सर्वर के अंदर जो हम गिट क्लोन को यूज़ कर रहे थे। बट यहाँ पे कई लोगों को दिक्कत ये आ रही थी कि बार बार यहाँ पे गिट में हमें अपलोड करना है, गिट कनेक्टिविटी गिट की हो रही है नहीं हो रही है। सो हम उस पूरे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आए हैं और यहाँ पे वो सॉल्यूशन में हमारे पास है termius platform. सो, आपने सबसे पहले इस वीडियो को नहीं देखा है, यहाँ पे रिएक्ट जेएस को, node js की एपीआई को, तो पहले वीडियो देख लीजिए, because यहाँ पे हमने सर्वर क्रिएट किस तरीके से करा था, सर्वर में हमने जो पीपीके और पैम फाइल बनाई थी वो किस तरीके से बनती है, वो सब कुछ यहाँ पे हमने डिटेल में बताया हुआ है। सो, उसको हम यहाँ पे स्किप करेंगे because अगर उसको मैं बार बार दिखाने बैठूंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी चली जाएगी। सो, आप भी आ, आ, हमें समझ सकते हैं। और यहाँ पे पूरी प्लेलिस्ट है AWS की, आप उसके अंदर जाएंगे, लास्ट वाले दो वीडियो देखेंगे, पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। और आपको स्टार्टिंग से अगर देखना है AWS को आप देख सकते हैं। सो, अभी हम स्टार्ट करते हैं। So without any wasting time let's get started. So अभी यहाँ पे termius platform के यहाँ पे आप आ चुके हैं और termius की website को आप जैसे ही एक्सप्लोर करेंगे आपके पास ऐसा platform आ जाएगा। उसमें आपको यहाँ पे विंडोज़ अगर है, आप विंडोज़ यूज़र के लिए विंडोज़, लिनक्स के लिए लिनक्स और मैक ओएस के लिए मैक ओएस को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे हमने जो termius को डाउनलोड कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और सबसे पहले मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ termius डाउनलोड हो चुका है कि नहीं हो चुका है। सो ऑलराइट, यहाँ पे आप देख सकते हैं termius डाउनलोड हो चुका है, तो हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे सबसे पहले। ऑल राइट, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा हमारा जो termius का platform है वो आ चुका है पूरा। आप यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करना है तो आप अपना अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हैं, पूरा का पूरा ऑनलाइन रखने के लिए, सारा कुछ ऑनलाइन रखने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं साइन अप करके साइन इन कर सकते हैं। बट अभी यहाँ पे डायरेक्ट लोकली आ रहा है अंदर। सो हमें सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देता हूँ, because यहाँ पे termius पे हम अगर सेपरेटली जाते हैं तो हम EC2 को कनेक्ट करने के लिए putty का यूज़ कर रहे थे ssh पे, और ftp सर्वर को यहाँ पे कनेक्ट कर, कनेक्ट करने के लिए हम सबसे पहले तो filezilla का भी यूज़ कर सकते हैं। हम filezilla को डायरेक्टली कनेक्ट करके यहाँ पे हमारी फाइल को अपलोड कर सकते हैं, पर यहाँ पे हमें दोनों को सेपरेट सेपरेट करना पड़ता है। बट इस प्लेटफॉर्म का यही तो पूरी बात है कि यहाँ पे आपको अगर filezilla का मतलब फाइल को कनेक्ट करना है ftp को, तो यहाँ पे डायरेक्टली आप कनेक्ट कर सकते हैं। आपको होस्ट को कनेक्ट करना है ssh से, तो वो भी डायरेक्ट कर सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे हमारा जो सर्वर था उसको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं हमारा सर्वर हमने क्रिएट करा था, वो सर्वर है। यहाँ पे उसकी दो जो फाइल है, पीपीके फाइल और पैम फाइल, दोनों फाइल किस तरीके से जनरेट होती है और यहाँ पे क्या है, सर्वर को किस तरीके से जनरेट करना है, वो सब कुछ हमने पिछले वीडियो में दिखाया था, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो फिर बार बार मत बोलना कि ये सब स्टेप्स क्यों स्किप किए। यहाँ पे हमने पूरे के पूरे स्टेप्स दिखाए हुए हैं किस तरीके से सर्वर को जनरेट करना है, क्रिएट करना है। ऑलराइट, सो यहाँ पे हम डायरेक्टली अभी क्या करेंगे, हमारे जो पूरा सर्वर है उसको ssh से पहले कनेक्ट करते हैं। तो उसके लिए आपके स्टेप्स, आपके पास पीपीके फाइल होनी चाहिए पहली बात। और यहाँ पे हम टर्मिने termius पे जाएंगे और यहाँ पे क्रिएट होस्ट करेंगे। क्रिएट होस्ट पे आपको सबसे पहले यहाँ पे मैं सबसे पहले यहाँ पे लेबल डाल देता हूँ और यहाँ पे आपको होस्ट का पब्लिक एड्रेस डालना है। सो हम हमारे AWS पे सर्वर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे उसका पब्लिक I V I P V four है उसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ऑलराइट, सो अभी यहाँ पे पूरा का पूरा सब कुछ आ चुका है। अभी हम यहाँ पे पासवर्ड, अगर आपका ssh का पासवर्ड है आपके सर्वर का तो उसको आप डाल सकते हैं, वरना की है आपके पास तो हम यहाँ पे की को सिलेक्ट करके की को ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम इंपोर्ट करेंगे। आ, पूरी की हमारी जो पूरी फाइल यहाँ पे हम डायरेक्ट ड्रैग एंड ड्रॉप ही कर लेते हैं। हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे पूरी हमारी जो फाइल है वो आ चुकी है, उसको हमें सेव कर लेना है सिंपली। जैसे ही आपने सेव कर लिया, यहाँ पे आपको बस स्टेप्स को ऑल चेंजेस सेव कर देना है। सो यहाँ पे आपके चेंजेस सेव हो चुके हैं। अभी जैसे ही आप करेंगे और उसको बंद कर देना है। अभी आपको डबल क्लिक करना है, आपका यूज़र नेम आपको डालना है। हमारा जो डिफ़ॉल्ट हम putty पे क्या यूज़र नेम डालते हैं, ec2 यूज़र डालते थे, सो उसको ही आपको यहाँ पे डालना है, क्योंकि कोई बड़ी बात नहीं है, वही काम हम कर रहे हैं, बट यहाँ पे प्लेटफॉर्म बदल चुका है और कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पे आपको ऐड कर देना है और उसको ऐड करके आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने हमारे सर्वर पर हम आ चुके हैं। हम putty पे भी यही काम कर रहे थे, बट यहाँ पे आपको putty को भी और फाइल को फाइल करने के लिए आपको गिट पे अपलोड करना पड़ता था, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, डायरेक्ट ही आप कर सकते हैं। अभी आपको बार बार यहाँ पे जो हमारी फाइल थी वो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपके होस्ट में वो हमारा होस्ट आ चुका है, आपको सिर्फ डबल क्लिक करना है उसके ऊपर। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे आपका ssh connect हो जाएगा यूज़र नेम डाल के। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी फाइल हमारी एल एस करेंगे, वर्क स्पेस पूरा आ चुका है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे एक फोल्डर mkdir create कर लेते हैं यूट्यूब का, और उस फोल्डर को हम यहाँ पे आप देख सकते हैं। अभी हमें क्या करना है, इस फोल्डर के अंदर हमारी पूरी फाइल अपलोड करनी है, हमें जो भी फाइल बनानी है वो यहाँ पे अपलोड करनी है। सो, आप क्या करते थे, आप गिट पे अपलोड करते थे और यहाँ पे गिट क्लोन करते थे। बार बार आपको गिट पे जाना पड़ता था, गिट पे पुश करना पड़ता था और यहाँ पे आप अपलोड क्लोन करते थे। बट उसका अल्टरनेटिव अभी अब यहाँ पे क्या है, उसको अगर आप अल्टरनेट करना है तो अभी क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पे ftp पे आपको जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी आपकी लोकल सिस्टम आ चुकी है। मीन्स यहाँ पे आपका पूरा कंप्यूटर का जो डेटा है वो सब कुछ आ चुका है, आपकी जितनी भी ड्राइव है सब कुछ यहाँ पे है। और यहाँ पे अभी आपको सिलेक्ट करना है अपने होस्ट को। यहाँ पे हमने PPSU को सिलेक्ट कर लिया है, डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे भी आपको यूज़र नेम डालना पड़ेगा, EC2 user. अगर आपको बार बार यूज़र नेम नहीं डालना है तो सेव टू होस्ट कर लीजिए, आपको यूज़र नेम भी डालना नहीं पड़ेगा। इतनी फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है ये प्लेटफॉर्म। सो आप समझ सकते हैं। सो यहाँ पे आप कंटिन्यू कर देंगे और अभी हम हमारी फाइल को भी कनेक्ट, हाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यूट्यूब का फोल्डर और वर्कस्पेस का फोल्डर आ चुका है। ऑलराइट, सो अभी यहाँ पे हम बात करते हैं परमिशन की, बिकॉज यहाँ पे आप यूट्यूब के अंदर अभी डायरेक्टली किसी फाइल को, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ हमारे, यहाँ पे अभी कोई भी ड्राइव में सिलेक्ट कर लूँ एफ ड्राइव में, और कोई भी फाइल अगर हमें यहाँ पे अपलोड करनी है, लेट्स सपोज के हमें यहाँ पे इस रार को अपलोड करना है, कॉपी टू टारगेट डायरेक्टरी आपको करना है। जैसे ही करेंगे यहाँ पे अभी अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी हमारी अपलोड हो चुकी है यूट्यूब वाली, बट हमारे पास जो परमिशन है वो कितनी है, read write read write, execution के लिए कोई भी परमिशन नहीं है। यहाँ पे आप आगे जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो परमिशन है वो पूरी नहीं है। सो आपको इस फोल्डर को भी परमिशन दे देना है। आपको किस तरीके से इसको परमिशन देना है, आप यहाँ पे ls करेंगे। सबसे पहले आपको यूट्यूब को परमिशन देना है सी एच मोड करके, सी एच मोड ट्रिपल सेवन करके आपको यूट्यूब को परमिशन देना है, बिकॉज हमें सारी फाइल हम यहाँ पे कर सकते हैं। आ, आ, सारी फाइल को एग्जीक्यूट भी हमें करना है, सारी फाइल को अपलोड भी कर सकते हैं और अब मॉडिफाई भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको उसके ऑनर को भी यहाँ पे देना पड़ेगा, सी एच ऑन ट्रिपल सेवन भी आपको कर देना है साथ में। और यहाँ पे यूट्यूब को ही हम देंगे permission. All right all right all right, हम यहाँ पे सबसे पहले तो सुपर यूज़र पे चलते हैं, सूडो एस यू, और अभी यहाँ पे सी एच ऑन करते हैं, सी एच ऑन ट्रिपल सेवन, और हम यहाँ पे यूट्यूब को ही टारगेट करेंगे। सो यहाँ पे अभी आप देखेंगे एल एस करके तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा ग्रीन हो चुका है, मतलब हमने यहाँ पे पूरी परमिशन दे दी है। सो अभी यहाँ पे आप जैसे ही एस एफ टी पी पे जाएंगे और इसको रिफ्रेश करेंगे थोड़ा, तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं परमिशन चेंज हो चुकी है, रीड राइट और एग्जीक्यूशन के लिए परमिशन हमारी आ चुकी है इस फोल्डर के लिए। सो अभी आप सब कुछ कर सकते हैं, इसको भी सेम ऐसे ही आपको अगर परमिशन देनी है तो परमिशन दे सकते हैं।
सो, अभी हमने इसको परमिशन दिया, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है हमारे पास, हमारे पास कितनी यहाँ पे डायरेक्ट ही आपको कॉपी टारगेट डायरेक्टरी करना है, जो भी आपकी टारगेट डायरेक्टरी है वहाँ पे। सो, अभी आपको नहीं तो filezilla यूज़ करनी है, नहीं आपको putty यूज़ करना है, कुछ भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे अगर आपको पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन रखनी है तो आप यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए। बाद में इस फीचर को भी यूज़ कर सकते हैं, पोर्ट फॉरवर्डिंग क्या होता है वो सब आगे के वीडियो में देखेंगे, स्निप्ट को भी यूज़ कर सकते हैं, आप सब कुछ यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपकी हिस्ट्री पूरी होगी, आपने जितने जितने भी सर्वर यहाँ पे क्रिएट हो गए उतनी सारी हिस्ट्री यहाँ पे बन जाएगी। सो आई होप आपको समझ में आया है। अगर आपको कोई भी अभी भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करिए, बिकॉज हम यहाँ पे सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं और आपकी कमेंट में यहाँ पे हर रोज़ पढ़ता हूँ। सो यहाँ पे मैं आप सबको थैंक यू बोलना चाहता हूँ, बिकॉज आप सबने सपोर्ट दिखाया और हमारे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। सो, बस आज के लिए इतना ही था। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।